अब इसलाम अलेकुम डिर स्टूडेंट आज वह मारा लेक्चर है वह है वर्ड फॉर्मेशन के बारे में वर्ड फॉर्मेट कैसे होता है वैसे तो इंग्लिश लैंगूज की बात करें तो थोड़ा समय बता देता हूं जब स्टार्ट हुई कोई लेंगेज तो वो वर्ड जो था वो कैसे हम ने एक निया वर्ड बनाया जब कोई चीज गिरती है और एक्जेंपल वाइड बोर्ड मारकर गिरता है उससे अवाज आती है तक से ठीका किसी जानवर के बोलने से प्रिंदे के बोलने से मतलब इस तरह से बेड वर्ड फॉर मेरे ँए है लेकिन ज़यता हर जो वर्ड की फोर्मेशन आयता ओई ग्रीक और लेटिन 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 है यह नीच व्ट बने आप बात करतें विड फॉर्मेशन लुर्ड बनता कैसे है चाब सफिक्स और प्रिफिक्स फॉर्म वा यूजिंग सफिक और फिक्सी है जफ सुफिक्सी सद्धि कर पिक्सी से प्रेटह और मुइव्ट के साथ स्ट Union के ऐसार को यूंपल किर एक यू adapt कदर एक यह कोगे यह रूटम यह रोटम यह आगए यह सफिक्सी आटेच करते हैं तो हमारे पास एक नया वर्ड आता है a sim की को एक नया वर्ड बनाते हैं इसमें सबसे पहले में बात करेंगे सफिक्सिस क्या राता है विख्षेस टेस्ट एड़ ऑफ रूट वर्ड गिया तहहें कुछ लेटर अटेच होते हैं रूट वर्ड के and the और आखर पर फोर एग्जेम्पल आप्वाइंट यह रूज़ वर्ड है हमारे पाफ अप्वाइंटमेंट ठीक होगा यह एंडेन ना मेंट एंड्ट पर टेच होँए यह स्फिक्सी सैंप पॉॉइंट मेंट आख केर व्डेस यह स्फिक्सी से जो हमारे root word के last पे जो धनाए हो थो हम कहते हैं यह कर यह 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 एंदाज नखर क्रिफिक्सraj चर्पर सेमिंसरकल सorous कल 27 सब्सक्राइब अभी तक चूब आत है वोर्ड फोर्मेशन किये सब्सक्राइब नचम्त के पास तो का बनता है हमारे वी चाहिज करते है तो कुछ जैसा कर चक्या appointment है और प्रिफिक्सिस क्या होता है विससे क्या होता है उसका मीनिंग चेंज हो जाता है और एक निया वर्ड बन जाता है कि अटेशेट स्टार्ट ऑफ रूट वर्ड फॉर एक्जेंपल ग्रेजुएट से पोस्ट गेजुएट तर सरकल से सैमी सरकल ठीक हो गया यह चीज़ें यह प्रिफिक्सिस है इससे क्या होगा वर्ड फॉर्मेट होगा एक निया वर्ड इसके बाद विटा हम बात करते हैं हम हमोनिम्स क्या होते हैं होमोनिम्स क्या होते हैं सीमिलर इन परनांसियेशन और साउंड बाद डिफ्रेंट इमीनिंग अगर उनको परनांस किया जाए तो उनका क्या है परनांसियेशन क्या होगा सीमिलर होगा सेम होगा लेकिन उनका मेनिंग डिफ्रेंट होगा फॉर harmonies फिर antonyms antonyms क्या होता है opposite meaning ठीक है इनके क्या होता है opposite meaning होता है जैसा के balance imbalance यह opposite होते हैं ठीक है differently इनका जो होता है वह pronunciation होती है लेकिन उसके meaning भी opposite ही होते है balance imbalance imbalance यह क्या बना हमारे पास prefixes भी बन गया ठीक है इंपहले आ गया यह बैलेस और imbalance next वीटा हमारे पास synonyms ठीक है synonyms के same in meanings different in pronunciation but same in meaning is called synonyms for example abash shame but love अब आज दो वर्ड़ है different pronunciation है लेकिन same क्या है उसका meaning है यह हमारे पास synonyms तो बेटा जो आज हमने पड़ा है वर्ड फॉर्मेशन है एक नहा word तब बनता है जब हम किसी root word के साथ root word क्या होता है जिसका कोई meaning हो ठीक है उसको हम root word बोलते है root word के साथ हम क्या करते हैं जब कोई चीज़ अटेच्च करते हैं वह suffixes हो वह prefixes क्या होता है जब हम कोई चीज़ अटेच्च करते हैं किसी root word के साथ end पर for example meant appointment तो वह suffixes के लाएगा meaning change हो जाएगा word नहीं बनेगा प्रिफिक्स जैसा के graduate के साथ post circle के साथ semi semicircle postgraduate root word के साथ इसी तरह homonyms की बात करें homonyms में क्या होता है similar in pronunciation but different in meaning adopt adopt antonyms में क्या होता है opposite meaning होता है for example balance imbalance synonym से क्या होता है same in meaning but different in pronunciation for example abash और शें होपसो के बेटा आपको इसकी समझाई होगी next इंशाला आप से मिलेंगे